हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका remedies and recipes for you में। दोस्तों, गर्मी बढ़ते जा रही है और गर्मी में लू की समस्या हो ही जाती है, तो इससे बचने के लिए दिन भर खूब पानी पीजिए, पानी की कमी ना होने दें और साथ में बाहर जाते समय आप अपने साथ ग्लूकॉन डी ज़रूर रखिए और उसे दिन भर पीते रहिए, इससे एनर्जी लेवल बना रहेगा। और साथ में फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो डिहाइड्रेशन की समस्या को पूरा करते हैं, उन फलों को आप अपने डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम बनाएंगे papaya milk shake, जो हमारे शरीर को ठंडक भी देगा और एनर्जी भी। तो चलिए बनाते हैं papaya milk shake, बिल्कुल बाजार जैसा फ्लेवर वाला।
पपीते का मिल्क शेक बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है पका हुआ पपीता और पपीते को हमने इस तरह से पीसेस में कट कर लिया है। और नाम से ही स्पष्ट है papaya milk shake, यानी कि मिल्क तो ज़रूरी ही है। तो हमने यहाँ पे लिया है एक पाव करीब दूध और साथ में बारीक किसा हुआ काजू, बारीक किसा हुआ बादाम और एक चम्मच के करीब इलायची का पाउडर और बारीक किसा हुआ पिस्ता और एक कटोरी चीनी। और साथ ही यहाँ पर हमने लिया है आइस क्यूब्स और थोड़ा सा आइसक्रीम। और अब हमें मिक्सी का जार लेना है और सभी पपीते को, कटे हुए पपीते को उसमें डाल देना है। और साथ ही इसमें हम डालेंगे दूध और आइसक्रीम। आइसक्रीम को भी हम इसमें डाल देंगे और साथ ही जितने भी हमने आइस क्यूब लिए हैं उसको भी हम इसमें डाल देंगे। और अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से डालिए, जितना आपको मीठा पसंद हो आप उतना ही चीनी डालिएगा। तो अब हम इसे अच्छे से पीस लेते हैं। पपीता मिल्क शेक बनकर तैयार हो गया है और अब हम इसे ग्लास में सर्व करेंगे। तो इसे हमें गाढ़ा ही रखना है क्योंकि ये शेक है ना कि जूस, और शेक हमेशा थोड़ा गाढ़ा ही होता है और ये पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और यम्मी लगता है। तो अब हम इसे और भी थोड़ा सा हेल्दी बनाने के लिए इसके ऊपर डाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा इलायची का पाउडर। इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है और फ्लेवर जो है दोगुना हो जाता है। साथ में हम इसमें डाल रहे हैं बादाम किसा हुआ।
और अब हम इसमें डाल रहे हैं किसा हुआ काजू और थोड़ा सा किसा हुआ पिस्ता भी हम इसमें डाल रहे हैं। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हों या फिर जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो खाने में, वो ड्राई फ्रूट्स आप इसमें डालकर पी सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, लग रहा है ना बहुत ही यमी और बहुत ही डिलीशियस। तो अब हमें क्या करना है, इन सभी ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से मिला देना है चम्मच से और मिलाने के बाद इसे आपको पी लेना है। तो लीजिए दोस्तों, बन करके तैयार है बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी papaya milk shake.
और ये papaya shake मार्केट में मिलने वाले papaya shake से भी ज़्यादा डिलीशियस है टेस्ट में। तो दोस्तों, एक बार ज़रूर बनाइए इस तरीके से पपीते का हेल्दी मिल्क शेक और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये video थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।